सो गाइस, अगर आप भी खीरे प्याज टमाटर का sandwich खा के अगर बोर हो चुके हैं तो ये sandwich बिल्कुल आपके लिए ही है। बहुत ही सुपर टेस्टी है और सुपर हेल्दी है। चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अगर इसे देखकर आपके मुंह में भी पानी आ रहा है तो एक लाइक तो बनता ही है। Please hit the like button. इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में थोड़ा सा बटर गरम किया है। बटर गरम हो चुका है, इसमें हमने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चना मसाला भी डाला है। इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे और जो हमारे बॉइल्ड चिकपीस हैं जिसमें ऑलरेडी सॉल्ट है, हम इसमें ऐड कर देंगे। मैंने कल चने बनाए थे, उसी में थोड़े से चने हमने उबले हुए रोक लिए थे, जिसके आज हम sandwich आसानी से बना सकते हैं। इसमें से थोड़े से चनों को हम मैश कर देंगे, जिससे अच्छी सी एक बाइंडिंग आ जाएगी चनों में। ज़्यादा मैश नहीं करना है, बस हल्का सा। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डालेंगे और यहाँ पे बारीक कटी हुई ग्रीन चिलीज़ और धनिया डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी चने की स्टफिंग तैयार है। अब हम sandwich को असेंबल करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो स्लाइस ब्रेड के लिए हैं, ब्राउन ब्रेड के। आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं और चाहें तो मल्टीग्रेन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा बटर स्प्रेड करेंगे। बटर क्योंकि ठंड के कारण जम गया था, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा यहाँ पे सब जगह लगा लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर एक स्लाइस पे ग्रीन चटनी लगा रही हूँ। धनिए की ग्रीन चटनी जो हम सभी के घरों में बनती ही है, वही है ये। थोड़ी सी थिक रखिएगा। और दूसरे स्लाइस पर मैंने यहाँ पर रेड चिली सॉस लगाई है, क्योंकि चने का sandwich है, थोड़ा सा स्पाइसेस को हमें तेज़ ही रखना होगा। अब यहाँ पे हम एक स्लाइस पर जो हमने चने की स्टफिंग तैयार करी थी वो हम लगा देंगे। फ्रेंड्स, ये इतना हैवी है, आपने एक sandwich खा लिया तो आपका पेट भर जाएगा। अब हम इसके ऊपर, क्योंकि ये हमारा चना चीज़ी sandwich है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक क्यूब चीज़ का इस पर ग्रेट कर दिया है। आपके पास स्लाइस हो तो आप वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चीज़ पसंद ना करें तो यहाँ पे पनीर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बारीक कटा शिमला मिर्च डाल दिया है और थोड़ी सी प्याज डाल के हम इसे दूसरे स्लाइस से कवर कर देंगे। यहाँ पे थोड़े से स्पाइसेस ऐड करें, जिसमें मैंने सॉल्ट और पेपर डाला है। आप अगर और कुछ पसंद करें वो भी ऐड कर सकते हैं। sandwich हमारा असेंबल हो चुका है। अब हम इसे टोस्ट करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे तवे पे थोड़ा सा बटर गरम करा था। अब हम इसके टॉप पे भी थोड़ा सा बटर लगाएंगे और एक नाइसली हम इसे क्रंची होने तक टोस्ट कर लेंगे। लो फ्लेम पर मैं इसे टोस्ट कर रही हूँ। बहुत ही बहुत यमी है। ये हमारा protein rich healthy sandwich ready है। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। गाइस, इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको सब बहुत पसंद आएगा।